तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ best phone under the price of ten thousand. तो जो फ़ोन मुझे बेस्ट लगता है इस प्राइस रेंज के अंदर वो है HONOR 6X। Honor की सेल दिस ईयर एकदम से हाइक करी है और जो उनके फ़ोन्स हैं उनकी क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी हो गई है पहले से कंपैरेटिव। और जो सिक्स एस है उसकी प्राइस थी ट्वेल्व थाउजेंड, बट जो कि रिड्यूस हो गई आजकल सेल्स के टाइम पे, जो कि है टेन थाउजेंड अब। और फ्लिपकार्ट की सेल कल से स्टार्ट होने वाली है, तो जो HTC यूज़र्स हैं उनके लिए टेन परसेंट और डिस्काउंट है, तो आपको ये फ़ोन मिलेगा नाइन थाउजेंड का। और नाइन थाउजेंड के अंदर अगर हम इसे कंपेयर करते हैं अदर फ़ोन्स के साथ तो ये एक बहुत अच्छा पैकेज है। तो गाइस अब बात करते हैं इसके फीचर्स की। सामने आपको देखने को मिलेगी एक full H D L C D display, AMOLED screen इसमें नहीं दी गई है और इस प्राइस पॉइंट पे किसी भी फ़ोन में एमोलेड स्क्रीन हमें देखने को नहीं मिलती। बैक पे इसमें डुअल कैमरा सेटअप दिया हुआ है और यही इस फ़ोन की हाईलाइट है। इस प्राइस पॉइंट के अंदर और किसी फ़ोन में ऐसा कैमरा नहीं देखने को मिलेगा, क्योंकि जो दूसरा कैमरा है वो टू मेगापिक्सल है, बट वो काम आता है आपका मोनोक्रोम सेंसर की तरह। और आपका पोर्ट्रेट मोड, जब कि आईफोन्स की बात करें तो उसमें पोर्ट्रेट मोड होता है, यहाँ पे ये कहते हैं ब्लर इफेक्ट। तो चेक करते हैं पहले उसका कैमरा ही हम दिखा देता हूँ मैं आपको कि कैसा कैमरा मिलता है, क्योंकि इसकी जो मेन जो हाईलाइट है इस फ़ोन की वो कैमरा ही है। तो हम उससे स्टार्ट करते हैं इसकी फीचर्स की बात। तो गाइस इसको जो आपको ये बटन दिख रहा है, shutter camera shutter button type दिख रहा है, इसको क्लिक करते ही जो डेप्थ इफेक्ट है वो ऑन हो जाएगा। और यूज़ करना सिंपल है, ऐसा कोई प्रोसेस नहीं है जैसे पिक्सल में जो पिक्सल वन था उसमें हमें ऊपर करना पड़ता है, या गैलेक्सी फ़ोन्स में हमें होल्ड रखना पड़ता है फ़ोन को, बट ऐसा कुछ नहीं है। आपको सिर्फ फोकस करना है उस ऑब्जेक्ट पर जिसमें आपको फोकस चाहिए। लोड होने में लेता है थोड़े सेकंड, कुछ सेकंड लेता है, ये अभी लोड हो रहा है। और ये देखें पीछे जो आप देख सकते हैं सब पीछे का सब कुछ ब्लर है, आगे का भी ब्लर है। देखें आप जो जो बॉक्स है ऑनर का वो काफ़ी अच्छा ब्लर हुआ है, और जो ऑब्जेक्ट है मेरा वो फोकस के अंदर है। तो इस प्राइस पॉइंट के अंदर इसका कैमरा मुझे बहुत अच्छा लगता है। फ्रंट कैम की बात करें तो वो इसमें एट मेगापिक्सल का फ्रंट कैम दिया हुआ है। और आपको मैं फीचर्स के बाद इसका एक कैमरा सैम्पल्स दे दूंगा, जिससे आपको एक आइडिया लग जाएगा कि इसका कैमरा क्वालिटी कैसी है। तो front camera eight megapixel, back camera is twelve plus two, dual setup, LED flash मिलती है, फिंगरप्रिंट सेंसर मिलेगा आपको जस्ट बिलो दी कैमरा, और फिंगरप्रिंट सेंसर इसका बहुत फास्ट है। एम आई थोड़ा फिर भी लैग कर जाता है, बट हुआवे पता नहीं जो भी देती है बहुत काफ़ी अच्छा देती है इस प्राइस पॉइंट के अंदर फिंगरप्रिंट सेंसर। अब बात करते हैं इसके अदर फीचर्स की। प्रोसेसर इनका इन हाउस प्रोसेसर है, हुआवे अपने प्रोसेसर बनाती है ऑनर। तो इसके अंदर मिलेगा आपको सिक्स फिफ्टी फाइव का कायरिन का प्रोसेसर, और रैम मिलती है, ये दो वेरिएंट में आता है, तीन जी बी प्लस बत्तीस जी बी या फिर four G B plus sixty four G B. तो जो प्राइस पॉइंट है वो इसकी आजकल काफ़ी कम चल रही है। वैसे प्राइस पॉइंट इसकी ओरिजिनल है थ्री जी बी रैम वाले की बारह हज़ार, पर आजकल ये मिल रहा है आपको टेन थाउजेंड में। और अभी फ्लिपकार्ट की सेल लगने वाली है, आप वेट करें। जिसको भी ये फ़ोन लेना, मैंने इसलिए वीडियो बनाई है क्योंकि फ्लिपकार्ट की कल सेल लग जाएगी, और जिसके पास भी एच डी एफ सी का कार्ड है वो ले सकता है ये नाइन थाउजेंड में, क्योंकि टेन परसेंट आपको डिस्काउंट मिलने वाला है। और जिसके पास कार्ड नहीं भी है तो दस हज़ार में भी ये एक बहुत अच्छा फ़ोन है।
तो गाइस हुआवे जैसे कि आप सब जानते हैं, ये एक फ़ोन मोबाइल में अभी अभी हाइक करी है। जो जो लोग हैं उनका एक भरोसा नहीं है इस ब्रांड पे, वो कंसिडर कर रहे हैं एम आई के SAMSUNG के फ़ोन बट मैंने पर्सनली तीनों फ़ोन यूज़ करे हैं। मैंने SAMSUNG का ऑन सेवन प्रो यूज़ किया था हुआवे का मैंने सिक्स एस यूज़ कर रहा हूँ और एम आई का नोट फोर तो मैंने तीनों यूज़ करे हैं और जो बेस्ट है वो मैं आपके लिए लेके आया हूँ, वो ऑनर का सिक्स एस है। बाकी वीडियो में मैं कंपैरिजन भी कर दूंगा, अगर किसी को चाहिए तो मैं एम आई और इसका कंपैरिजन करने वाला हूँ, जो कि ऑन सेवन प्रो के फीचर्स का तो कोई कंपैरिजन है ही नहीं, वो उसके फीचर काफ़ी कम है इन दोनों के कंपैरेटिव बट प्राइस जैसे आप जानते हैं उसका सेम है, वो नाइन थाउजेंड की प्राइस रेंज पे आता है। जो मुझे लगा, जो थोड़ी सी स्पीड की बात करूँ तो स्पीड में एम आई थोड़ा फास्ट था ऐप मल्टीटास्क करने में एज उसकी रैम मैनेजमेंट इससे बेटर है, थोड़ा प्रोसेसर उसका, जो कि वो स्नैपड्रैगन प्रोसेसर पे चलता है तो शायद उसकी रैम मैनेजमेंट और जो भी वर्किंग है वो अच्छी चल रही है। बट अगर मैं एक्सपीरियंस की बात करूँ तो लैग मुझे ऑनर में अब तक कोई लैग नहीं मिला, जहाँ की एम आई और SAMSUNG तो चलो छोड़ो, SAMSUNG तो काफ़ी हैंग हो रहा था, जो कि उसके अंदर तो वो हम बात नहीं करते, वो तो ओवर प्राइस फ़ोन होते हैं SAMSUNG के। और बिल्ड क्वालिटी की बात करूँ तब भी ये डिज़ाइन वाइज भी बहुत बेटर लगता है मुझे एम आई से। तो गाइस अगर आप कोई फ़ोन कंसीडर करना चाह रहे हैं टेन थाउजेंड से बिलो की प्राइस रेंज में, तो आप HONOR 6X को करें, क्योंकि एक इस प्राइस पॉइंट से बंदे को क्या चाहिए होता है कि उसका फ़ोन फ्लॉलेस चले, वो हैंग ना हो, डिसेंट रैम मैनेजमेंट हो, क्योंकि इसमें तीन जी बी की रैम दी हुई है आपको, तो रैम मैनेजमेंट की प्रॉब्लम नहीं आएगी आपको। नॉर्मल गेम्स में चला लेता है। एसफेल्ट एट मुझे बेटर लगी थी एम आई नोट फोर पे, बट बाकी गेम्स में कोई दिक्कत नहीं आई थी, हल्का लैग लेती है कभी कभी एसफेल्ट एट इसके अंदर। बट कैमरा अगर आप देख रहे हैं इस प्राइस पॉइंट पे, तो कैमरा इससे बेटर आपको नहीं मिलेगा। एम आई में मुझे थोड़े से येलो येलो कलर लगते हैं, पता नहीं क्यों उनमें येलो टिंट आता है उनकी फ़ोटोज़ में, बट ऑनर में ऐसा कुछ नहीं है। और मैंने आपको अभी सेल्फीज और बाकी पिक्स भी दिखा दी हैं, तो आप खुद जज कर सकते हैं। एक स्टाइलिश फ़ोन, एक बेटर कैमरा और नाइन थाउजेंड की प्राइस पॉइंट। फ्लिपकार्ट की सेल आने वाली है, नाइन थाउजेंड में मिलने वाला है H D F C users को। HONOR 6X एक बहुत बेहतरीन फ़ोन है। तो गाइस अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें ये वीडियो और शेयर करें।